अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे सिक्स क्लास के बच्चों, हम पढ़ रहे हैं Aessar ka Jazba सबक। तो इसमें हमने कुछ बहुत सारा सबक पढ़ा है, तो अब थोड़ा सा रह गया इस कहानी का Aessar ka Jazba। लगता है मुझे उम्मीद आपको मज़ा आ रहा होगा ये कहानी सुन के। चलो शुरू करते हैं। ज़ैन जब घर से निकला तो उसे ये मालूम न था कि किधर जाना है। जब ज़ैन ने घर छोड़ा ज़ैन ने, तो वो उसको ये पता नहीं था कि किधर जाना है। उस उसने कदम क्या बढ़ाए कि उसका रास्ता खुद ही उसे मंजिल की तरफ खींचता गया। जैसे ही उसने घर से कदम निकाले तो उसका रास्ता जो है उसकी मंजिल की तरफ चलता गया। वो अपने शहर से बहुत दूर जाकर एक फैक्ट्री में मुलाजिम हो गया। अपने शहर से निकला, बहुत दूर गया और एक फैक्ट्री में क्या हो गया, मुलाजिम हो गया। और अपनी अनथक मेहनत के ज़रिए तरक्की करता हुआ दस दस बरस के अंदर ही फैक्ट्री फैक्ट्रियों के एक तवील सिलसिले का जनरल मैनेजर बन गया। तो जो क्योंकि वो मेहनत कश था वो, ठीक है ना, तो वो क्या था, बहुत मेहनत कश आदमी था। तो उसने इतनी मेहनत की कि दस बरस के अंदर ही फैक्ट्रियों के जो फैक्ट्रियों का क्या होता है सिलसिला होता है, उसका जनरल मैनेजर बन गया सारी फैक्ट्रियों का, जितनी भी फैक्ट्री होती हैं। वो अब एक रईस घराने का दामाद भी था। वो अब क्या था, एक रईस, बहुत अमीर घराने का दामाद, दामाद में उसकी शादी हुई थी एक रईस घर में, बहुत अमीर घर में। एक दिन वो अपनी कोठी के लान में बैठा अखबार पढ़ रहा था कि उसकी नज़र एक इश्तिहार पर पड़ी। एक दिन वो कोठी के लान में बैठा था, ठीक है, तो वहाँ पर अखबार पढ़ रहा था, तो उसकी नज़र एक इश्तिहार पर पड़ी। उसमें अदनान की ज़िंदगी बचाने के लिए गुर्दा अतिये के तौर पर देने की दरख्वास्त की गई थी। उसमें यह कहा गया था इश्तिहार में कि अगर कोई अतिया, अतिया कहते हैं ये अपनी मर्ज़ी से, खुशी से अगर कोई बगैर पैसे के अदनान को अगर कोई अपना गुर्दा दे दे। उस ज़माने में जबकि हज़ारों रुपए खर्च करके भी ढंग का गुर्दा हासिल करना आसान काम नहीं था, भला अतिये के तौर पर गुर्दा कौन देता। उस ज़माने में पैसे हज़ारों रुपए खर्च करके भी ठीक से गुर्दा नहीं मिल, मिलता था, मिलना मुश्किल था, तो भला फ्री में कौन देता। ज़ैन खबर पढ़ते ही उठ खड़ा हुआ और बीवी को बताए बगैर अपने सेक्रेटरी को लेकर रवाना हो गया। जैसे ही ज़ैन ने यह खबर पढ़ी तो वो एकदम उठ गया, तो अपने सेक्रेटरी को साथ लिया और निकल पड़ा।
दूसरी सुबह वो अदनान और शिवा के सामने मौजूद था। जब निकला दूसरी सुबह वो कहाँ था? अदनान और शिवा के सामने। बाप की हालत देखकर जैन देर तक उसका हाथ अपने हाथ में लिए रोता रहा। अब अब जब बाप की ये हालत देखी, वो किस हाल में छोड़ के गया था, अब उसने एकदम ये अलग हिसाब देखा, सेहत भी नहीं है, बाकी पैसे भी नहीं है, खाने के लिए भी नहीं है, तो वो उसका हाथ लिए हुए अपने हाथ में बहुत देर तक क्या करता रहा, रोता रहा। वो माँ के गले लग लग कर भी लग लग कर भी देर तक सिसकियाँ भरता रहा। वो माँ के गले लग कर भी क्या कर रहा था, रो रहा था। ये वही लोग थे जिन्होंने उस उसे उस ज़माने में सब कुछ दिया था। ये वही लोग थे जिन्होंने उसको उस ज़माने में सब कुछ दिया था, पढ़ाया लिखाया, ठीक है, तो प्यार दिया। तो ये वही लोग थे जो उसे उस वक्त कोई देने वाला ना था, क्योंकि उन्हीं ने दिया था उस वक्त, क्योंकि उसके माँ बाप एक हादसे में मारे गए थे, तो ये चीज़ें उसको और कोई देने वाला नहीं था। उन्होंने इसके लिए क्या कुछ नहीं किया था, मतलब हर एक खुशी इसको दी थी, हर एक खुशी, कपड़े, प्यार, पैसा, हर एक चीज़, पढ़ाई, हर एक चीज़ इसको दी थी। पुरानी यादों ने उसे नढाल कर दिया। जब पुरानी यादें उसको आ गई तो वह एकदम उन्हीं में डूब गया। वो दो शख्सियतें जिन्हें वो हमेशा पूछता रहा था, अब महज़ हड्डियों के ढांचों की शक्ल शक्ल अख्तियार कर चुकी थी। जब ये बहुत अरसे के बाद आया था, तो जब जिनकी ये पूजा करता रहा, ठीक है, इज्जत करता रहा बहुत ज़्यादा, तो अब क्या है, अब हड्डियाँ हैं वो, मांस वाज उन कमज़ोरी आ गई है, बुढ़ापा आ गया है उनको, तो मांस वाज उनके साथ से ख़त्म हो चुका है। कुछ देर बाद उसने खुद को संभाला, फिर डॉक्टरों से मशवरा करने निकल पड़ा। उसने थोड़ी देर बाद उसने अपने आप को संभाला, फिर निकला डॉक्टरों से मशवरा करने। दूसरे दिन अदनान का ऑपरेशन करा दिया गया। जैन ने अपने एक गुर्दा बाप की नज़र करके उसकी जान बचाई। जैन ने क्या किया, अपना गुर्दा दिया अपने बाप को और क्या किया, बाप की जान बचाई। वो चाहता तो दौलत के बलबूते पर एक गुर्दा किसी से हासिल कर सकता था, लेकिन एक तो अदनान की हालत इस कदर ख़राब हो चुकी थी कि एक दिन का इंतज़ार करना भी ख़तरे से खाली न था, और दूसरा वो इस सादत को हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। वो चाहता तो दौलत के, उसके पास इतने पैसे थे, इतना अमीर आदमी था जैन कि वो पैसों से गुर्दा ख़रीद सकता था, मगर उसकी क्यों नहीं खरीदा? एक तो अदनान की हालत ख़राब थी, अगर उसको गुर्दा टाइम पर नहीं मिलता शायद वो नहीं बचता। तो दूसरा वो उन्होंने जो ये बेटा जो था, नेक बेटा था, उसने ये मतलब समझा कि ये मुझे मौका मिला है, एक सुनहरी मौका जिसको कहते हैं गोल्डन चांस। तो मैं ये मौका कैसे, इनका कर्ज ही कर्ज है मुझ पर, तो मैं कैसे इनका कर्ज ये चुकाऊँ। तभी उसने क्या किया, अपना एक गुर्दा अपने बाप की नज़र किया। और आपको पता है, जैसे पहले आपने पढ़ा है कि ये इनका अपना बेटा नहीं होता है, गोद लिया हुआ बेटा होता है। सेहतयाब होने पर उन दोनों को अपने घर ले आया और उसकी बीवी बड़ी नेक दिल खातून थी। अचानक अपने ससुर को घर में पाकर बाग बाग हो गई। तो उसने क्या किया, जैसे ही वो थोड़े ठीक हुए तो वो उनको अपने घर, दोनों को, माँ को भी और बाप को भी अपने घर ले गया। तो उसकी बीवी जो थी वो क्या थी, एक नेक दिल, नेक औरत थी। वो अचानक उसने जैसे अपने सास ससुर को घर में देखा तो वो एकदम खुशी से झूम उठी, बाग बाग हो गई, मतलब बहुत खुश हो गई वो। जैन ने अपने छोटे भाइयों को भी तलाश करके राह रास्त पर लगा दिया। तो फिर उसके बाद जैन ने क्या किया, जो उसके छोटे भाई थे उनको भी ढूंढ निकाला और उनको भी रास्ते पर लगा दिया। अपने रसूख से उन्हें अच्छे ओहदों पर मामूर कराया और यूँ अब इन हंसी खुशी उनके दिन गुजरने लगे। तो क्योंकि ये तमाम फैक्ट्रियों का क्या था, मैनेजर था, तो उसने अपने इस असर रसूख की वजह से अपने भाइयों को अच्छे ओहदों पर, अच्छी पोस्टों पर लगाया और अब उनके दिन अच्छी तरह से हंसी हंसी खुशी से निकलने लगे। तो ये था हमारा सबक। अब इसके हम करेंगे कल से इंशाअल्लाह सवाल। तो बड़ा मज़ेदार सबक था, लगता है आपको पसंद आया होगा। तो नहीं आया तो आना चाहिए, ये बड़ा सबक का मोज सबक था हमारे लिए। ठीक है, शुक्रिया।